लौड किसना नमन माई ओल डियर स्टूडेंट लौड किसना नमन टू आल मेरे प्यारे विध्यार्थियो आपका यह पॉइंट बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग है फ्लोरा एंड फॉना मेरे सभी स्टूडेंट जानते हैं फ्लोरा आर प्लांट फॉना आर एनिमल ठीक है तो फॉना आर प्लांट फॉनड इन पार्डिकुलर एरिया अगर किसी पार्डिकुलर एरिया के हम प्लांट की बात करें तो हम उन्हें फिलोरा कहेंगे fauna are the animal found in particular area किसी particular area में पाए जाने वाले अगर हम animals की बात करते हैं हम उसे fauna कहेंगे Examper The flora of पच्मरगी consist of salt, teak, wild mango, jamun, silver, fun flora जो है पच्मरगी के जो flora हैं वो consist होते हैं साल के पौदों के मिलने से teak, wild mango, jungle, jamun, silver, fun नाद के मिलने से The fauna of पच्मरगी consist of wild dog यहाँ पर कौन कौन से जीव होंगे डॉग होंगे, चीता होगा, वॉल्फ होगा, लियोपार्ड, व्लू, वुल, वाकिंग, डियर, एसेक्टरा यह सारे के सारे जीव यहाँ पर होंगे Now we discuss about endemic species Endemic species are those species of plant and animal found only in particular area and not found anywhere else Endemic species बेज जातियां है जो एक plant और animals की बेजातियां है जो किसी एक particular area पर पाई जाती है are not found anywhere else और कहीं दूसी जगह पर नहीं पाई जाती एक्जामपल साल एंड विल्ड मैंगो और endemic flora of पच्मरही साल और जंगली आम की जो वेराइटियां हैं यह पच्मरही में पाई जाती हैं विसन इंडियन जैंट इस्क्वाइरल एंड फ्लाइंग इस्क्वाइरल आर दा endemic fauna of this area इस एरिया में जो फॉना की अगर हम बात करें तो विसन इंडियन जैंट इस्क्वाइरल यान की जो लहरियां है और नहीं वाली उनकी बात कर रहा है इंडियन फ्लाइंग स्क्वाइरल और यह सारी की सारी endemic fauna है इस इंडिस एरिया ओके wildlife century wildlife century are area where animal are protected from any disturbance to them or their habitat the killing or capturing of animal in wildlife century is strictly prohibited wildlife century जो एक ऐसी एरिया है वेर एनिमल आर प्रोटेक्टेड जहां पर एनिमल्स को प्रोटेक्टे किया जाता है from any disturbance किसी भी disturbance मतलब कोई उनका disturb ना करें to them or their habitat उनके आवास में भी उनकोई डिस्टरब ना करें the killing or capturing of animal in wildlife area is strictly prohibited आप wildlife century के अंदर किसी भी जीव को मार नहीं सकते हैं अगर आपने ऐसा किया तो इंडियन पीनल कोट की बहुत सारी धाराएं आपके उपर लगा दी जाएंगी नेशनल पार्क नेशनल पार्क आर एरिया रिजर्व फर वाइल लाइफ वेर दे केन फ्रीली यूज दा हैविटेट एंड नेचुलर रिसोर्स ऐसी एरिया जहां पर जंगली जीव आसानी से फ्रीली घूम सकते हैं अपने आवास का उप्योग कर सकते हैं और वो नेचुलर रिसोर्स के रूप में उसका यूज कर सकते हैं सत्थपुड़ानेशनल पार्क इस दार फर्स्ट रिजर्ब फॉरेस्ट इन इंडिया भारत का पहला सत्थपुड़ा पहला रिजर्ब फॉरेस्ट था यह प्रूजेक्ट टाईगर मेरे प्यारे विध्यार थी हो I think आप सभी ने टाइगर देखा होगा रियल में जू में देखा होगा या आपने टीवी पर देखा होगा Project Tiger was launched in 1st April 1973 1973, पहली April 1973 को भारत सरकार ने इसे launch किया था The project aims at ensuring a VA population of Bengal Tiger in their natural habitat and also to protect them यहाँ पर हमें संख्या बढ़ानी थी Bengal Tiger की, उनके नेचर रिसोर्स की Then from Extinixons and Preserving Area of Biological Importance इसी लिए इन्हें यहाँ पर प्रिजर्व किया गया इनका Biological Importance बहुत जादा है क्योंकि यह Top Consumer है यह कौन है Top Consumer भाई हमने आपको सबसे पहले बताया था Producer Green Plant उन्हें कौन खाता है? आप जानते हैं उन्हें कौन खाता है? God खा सकती है, Revit खा सकते है तो यह Primary Consumer हो गए, साकाहरी होते हैं यह Primary Consumer को कौन खाता है? Dog खा सकता है, Fox खा सकते है यह Secondary Consumer हो गए और जो Top Consumer है, यानि कि Dog और Fox को भी Tiger खा सकता है That means यह हमारे Tertiary Consumer यानि कि Top Consumer है इन्हें रखना बहुत जरूरी है हमारे Ecosystem को बचाने के लिए इनकी हमें बहुत ज़्यादा जरूरत है Dear Student As our natural heritage forever represent as close the possibility the diversity of ecosystem across the Tigers distribution in the country हमें Tiger को बहुत सारे रिजर में रखा गया है रखा है The Projects Task Force Visual These Tiger Reserve as breeding nuclei हमें Task Force की मदद से इनकी breeding करवानी है इनकी security बढ़ा के From which surplus animal would migrate to adjacent forest हमें किसे भी करके इन animals की संख्या बढ़ानी है और यहाँ पर जो migratory हैं जंगल में आने वाले हैं उनके लिए भी एक नया इस्थान देना है My all dear students, this is very important for you Red Data Book The book provided a central information source in the organization studies and monitoring program on rare and endemic species यहाँ पर हम monitor करेंगे बात करेंगे rare and ender species के बारे में झाल झाल